कल मैंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब जॉब्स को लेके, नौकरियों को लेके कुछ सवाल पूछे तो भारतीय जनता पार्टी ने पेड ट्रोल्स की एक पूरी टीम सोशल मीडिया पर उतार दी हम लोगों के खिलाफ एक नैरेटिव बनाने के लिए कि शायद नौकरियों के बारे में जो हम सवाल पूछ रहे हैं वो सही नहीं है। खट्टर साहब का 6 जनवरी को 6 जनवरी 2023 को किया गया ये ट्वीट दिखा रहा हूं और ये सार्वजनिक पटल पे उन्होंने घोषणा भी की थी। मैं इसको पढ़ के आपको सुनाता हूं। उन्होंने कहा था कि वर्ष 2023 में ग्रुप सी व डी के पदों के लिए हम हरियाणा में 50,000 भर्ती करने जा रहे हैं। प्रदेशवासी अपना विश्वास बनाए रखें, किसी के बहकावे में ना आए। तो आज मैं मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी से यही पूछना चाहता हूं कि प्रदेश के लोग तो किसी के बहकावे में नहीं आएंगे, आपके भी बहकावे में नहीं आएंगे। Aam Aadmi party इस मुद्दे के ऊपर खट्टर सरकार को छुपने नहीं देगी। ये खुला चैलेंज है मेरा मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी को। पूरे प्रदेश के अंदर 2023 के साल में सिर्फ 1000 भर्तियों की लिस्ट जारी कर दें, मैं सार्वजनिक पटल पे माफी मांगने के लिए तैयार हूं। लेकिन अगर वो 1000 भर्तियों की लिस्ट भी जारी नहीं कर सकते हैं तो झूठ बोलने के लिए, गुमराह करने के लिए और हरियाणा प्रदेश के युवाओं को बरगलाने के लिए, उनका भविष्य बर्बाद करने के लिए मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी को सार्वजनिक पटल पे माफी मांगनी चाहिए प्रदेश के युवाओं से।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।